चैत्र पूर्णिमा है, साल का सबसे बड़ा दिन। आप सभी को शुभकामनाएँ। महादेव, माता रानी, श्री सत्यनारायण भगवान, हनुमान जी महाराज आपके सब मनोरथ सिद्ध करे, यही प्रार्थना करते हैं जी। आप सभी को अपने घर पर बड़े सरलतम तरीके से आज देर रात्रि तक चौमुखा दीपक और हल्दी का उपाय करना है, ताकि आपके बिन मांगे ही सब कार्य हो जाए और प्रभु की कृपा आपके घर परिवार पर बरसती रहे। आज का दिन साधारण नहीं है, आज का दिन मंगलवार है, आज का चैत्र पूर्णिमा का दिन है, हनुमान जन्मोत्सव है। कई तरह के सिद्ध योग आज के दिन बन रहे हैं जो कि आपके मनोरथ सिद्ध करने से कोई भी नहीं रोक सकता है। आप जानते होंगे दीपक में सभी देवी देवताओं का वास होता है। ऐसे में आप कोई भी दीपक का श्रेष्ठ उपाय कर लेते हैं ना, तो बहुत इसका सुफल आपको प्राप्त होता है। सबसे पहले गुरुजी हमेशा ही कहते हैं, पूर्णिमा के दिन महिला को अपने घर पर चावल की खीर बनानी चाहिए। दूध गौ माता का और चावल की खीर अपनी मनोकामना कहते हुए आप सभी जो है अन्नपूर्णा देवी का स्मरण करते हुए सुंदर भाव से अपनी घर की रसोई में बनाएं। भारी रोग से आप सभी परेशान हैं तो हनुमान जी के मंदिर में आपको इसका भोग लगाना चाहिए। महादेव को इसका भोग लगाकर सत्यनारायण भगवान और माँ लक्ष्मी को भोग लगाना चाहिए। तत्पश्चात उसे प्रसाद स्वरूप सभी घर के सदस्यों को ग्रहण कराने से शरीर में पनप रहे रोग का निदान हो जाता है और संकट कष्ट पीड़ा का भी इसका दूर करने का प्रमाणिक जानकारी मिलती है। आज के दिन घर में खीर बनाने से धन धान्य की जो है बरकत होती है और कोई भी जीवन में कमी नहीं होती। तो प्रथम का कार्य आप सभी को आज करना चाहिए। किसी कन्या को घर पर आज खीर खिला देते हैं ना प्रसाद स्वरूप, तो भी यह धन लक्ष्मी में वृद्धि करने वाला दिन माना जाता है। तो प्रथम में तो आपको यह उपाय करना है। दूसरा, आपको चौमुखा दीपक का उपाय अपने घर के मंदिर में। आप जानते होंगे आज के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा सुनी जाती है, पढ़ी जाती है, जो कि भाग्य को सुख देने वाली होती है। आप सभी को आज देर रात्रि तक चौमुखा दीपक धर्म अर्थ काम मोक्ष की प्रदान प्राप्ति में यह सहायक होता है और चौहों दिशाओं से देवी लक्ष्मी और श्री सत्यनारायण भगवान की कृपा होती है। चौमुखा दीपक आप चाहे तो माटी का ले, चाहे तो आटे का ले, आपको बना लेना है। उसमें डालनी है एक चुटकी आपको हल्दी, देवी लक्ष्मी के स्वरूप में जानी जाती है हल्दी। तत्पश्चात आप सभी को देवी लक्ष्मी के सरल से मंत्र, कोई से भी मंत्र, ओम महालक्ष्मी नमो नमः कह सकते हैं, ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इच्छा आपकी है, आप किसी भी सरल से मंत्र का जाप कर सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का जाप करना भी आज भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने वाला होता है। आप जरूर से जो है हाँ, उस दीपक का प्रयोग कर कर सबसे पहले उसे थाली में रखें। माँ लक्ष्मी को आप सभी उसकी आरती उतारें, श्री सत्यनारायण भगवान को उसकी आरती उतारें। उसके बाद अपने घर के मंदिर में हल्दी डालकर एक चुटकी आपको इसे प्रज्वलित कर देना चाहिए। ऐसी मान्यता है, इससे घर के संकट पीड़ा का निदान होता है और खुशियां बनी रहती हैं। यह कार्य आपको आज अपने घर के मंदिर में या आपके घर के मंदिर में ऐसी व्यवस्था नहीं है तो आप श्री हरि विष्णु और देवी लक्ष्मी के मंदिर में भी यह कार्य कर सकते हैं।
तो प्रथम में आपको यह कार्य करना है। दूसरा, पीपल वृक्ष की जड़ में आज आपको देवी लक्ष्मी का ध्यान करते हुए लंबी बत्ती का घी का दीपक लगाने का प्रयत्न करना है। साथ के साथ आज हनुमान जी का दिन है, परिवार में विवाह की बाधा है, संतान सुख नहीं है, तो 108 बत्ती का एक दीपक, जिसे गुरुजी कहते हैं, घर में अगर जो है खेवनिधि की कमी हो जाती है तो परिवार में बनती नहीं है, लोगों में विचारधाराओं का आपसी मतभेद होता है, वैवाहिक कार्य नहीं होते, संतान सुख नहीं होता, व्यापार में गति नहीं होती है। तो आज के चमत्कारी दिन को छोड़ना नहीं है। आप सभी को 108 बत्ती का एक दीपक आपको जो है अष्टनिधि का ध्यान करते हुए, जो कि हनुमान जी की शक्तियां हैं, खेव निधि का भाव करते हुए, अष्ट जो है निधि का ध्यान करते हुए यह जो है विशेष तौर पर बत्तियां 108 बना लेनी है। अपने हाथ से रुई से बना सकते हैं, कच्चे सूत से बना सकते हैं, कलावा से भी बना सकते हैं। मैंने पहले ही इसको बनाने की आपको विधि बताई है। आप सभी कहेंगे तो मैं कमेंट्स में उसे दे दूंगी, आपको आसानी रहेगी। खेव निधि का भाव करते हुए और हनुमान जी की अष्ट शक्तियाँ, अष्ट सिद्धियों का ध्यान करते हुए आप सभी को इसे ले जाकर या तो चमेली के तेल में या सरसों के तेल में या घी के तेल में, मेरे हनुमान जी सभी चीज़ें मान्य करते हैं। मिट्टी का दीपक ले रहे हैं तो चौमुखा दीपक ले लीजिएगा और हनुमान जी महाराज के मंदिर में आज जो है अष्ट सिद्धि का ध्यान करते हुए, खेव निधि का भाव करते हुए अपनी जो भी मनोकामना है, प्रतियोगी परीक्षा, संतान, पदोन्नति, ट्रांसफर, रोग, कर्ज, जो भी ए टू जेड परेशानी है, सभी का स्मरण करते हुए हनुमान जी के चरणों में इस जो है अष्ट जो विशेष दीपक है 108 बत्ती के एक दीपक का उपाय आपको आज करना चाहिए जी। आपके जीवन में के स्वतः ही कष्ट कटेंगे, पीड़ा मिट जाएगी। यह उपाय अपने आप में एक चमत्कार की तरह है जो कि गुरु जी द्वारा बताया गया श्रेष्ठ उपाय है, जो कि अपने आप में आपको सब सुख प्रदान करेगा। एक बार विश्वास से इन उपायों को कर लिया जाए ना तो लाभ होता ही है। तो हमने बात कर ली तीन उपाय की, कोई एक उपाय चुनिएगा और इनका लाभ प्राप्त कीजिएगा। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, शेयर, सब्सक्राइब और चैनल पर हर हर महादेव लिखना ना भूलें। आपसे अनुरोध है कोई प्रश्न हो तो पूछ लीजिएगा, कोई गड़बड़ ना होने पाए। तो ठीक है जी, यह बात भी हो गई। साथ के साथ आज शाम के समय आप सभी जानते होंगे मेरे महादेव की पूजा का विधान है, जैसे कि सत्यनारायण कथा में भी वर्णित है। अगर आज के दिन विशेष तौर पर शास्त्र प्रमाण कहता है, अगर पांच पत्तियां अगर जो बेलपत्र की होती है ना, पांच बेलपत्र अगर आपको मिल जाए या शिव पर चढ़ी हुई बेलपत्र भी मिल जाए ना तो भी शुभ माना जाता है। आपको एक कमल गट्टा लेना है और पांच बेलपत्र लेनी है। आज प्रदोष काल में अर्थात शाम के समय में जल के पात्र में आपको डाल लेनी है पांच बेलपत्र, एक कमल गट्टा, चंद्रेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए। किसका स्मरण करना है? चंद्रेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आज अपने आप जो है घर के मंदिर में या महादेव के मंदिर में चंद्रेश्वर महादेव का नाम लेकर एक कमल गट्टा, पांच बेलपत्र जो कि भी शिवलिंग पर जल में मिक्स कर कर चढ़ा देता है, अर्थात उसमें सम्मिलित कर कर चढ़ा देता है ना, उसके घर में रोग, पैसा, दवाई में खर्च नहीं होता, हमेशा उन्नति होती है, संकट कष्ट का निदान स्वतः ही हो जाता है। तो आप सभी को कोशिश करनी है चंद्रेश्वर महादेव का नाम लेकर पांच बेलपत्र, एक कमलगट्टा शिवलिंग पर जल स्वरूप में समर्पित करना है। निश्चित ही आपका दुर्भाग्य दूर होगा। आज अंत में वीडियो में आपको बताना चाहूँगी, आज हनुमान जी के मंदिर में पान का बीड़ा जो है आपको मीठे पान का अपनी मन की कामना कहते हुए समर्पित करके आना चाहिए। हनुमान जी को चोला चढ़वा सकते हैं। हनुमान जी के मंदिर में हनुमान चालीसा का पाठ, राम रक्षा स्रोत का पाठ, साथ ही हनुमान जी के मंदिर में या घर के ही मंदिर में चार मुखा दीपक, जो कि हनुमान जी चौहों दिशाओं से आपके परिवार की रक्षा करें, संकट इससे कट जाए, ऐसी प्रार्थना करते हुए चौमुखा दीपक हनुमान जी के मंदिर में, जिसमें आपको लौंग का जोड़ा डालना है, चाहे तो घर पर करें, इच्छा आपकी है, आपको जरूर से आज देर रात्रि तक समर्पित कर कर आना चाहिए। साथ ही हनुमान जी के मंदिर में भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी होते हुए लड्डुओं का भोग लगवाएं। आराम से बड़े प्रेम पूर्वक जो है सरलतम विधि से आप हनुमान जी के मंदिर में लौंग का जोड़ा डालकर चौमुखा दीपक लगा सकते हैं। हनुमान जी महाकाल के ही ग्यारहवें रुद्रावतार हैं और शक्तिपुंज के रूप में कहे गए हैं। जो भी उनकी आज के दिन विशेष प्रार्थना, पूजा अर्चना कर लेता है, उसके जीवन में हर कार्य बनने आरंभ हो जाते हैं। हालांकि इससे पहले भी मैंने तीन वीडियो दिए हैं जो कि काफ़ी सरल हैं और भक्तजन उन्हें देखकर अपने जीवन के सब कार्य सिद्ध करते हैं। आप भी कीजिएगा। आज अपने घर पर माता लक्ष्मी से संबंधित विष्णु सहस्त्रनाम, कनक धारा स्रोत का पाठ करना, शाम को जब चंद्र देवता उदित हो तो कच्चा दूध डालकर, चावल डालकर, सफ़ेद फूल डालकर जल के लोटे में उन्हें अर्घ देना भाग्य की रेखाओं को प्रबल करता है। तो देर रात्रि तक आपको इन उपायों को करने का प्रयत्न करना है जी। भाग्य की रेखाएं प्रबल होंगी, हमेशा खुशियां बनी रहेंगी। जय माता दी, हर हर।